Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई recipe के साथ। आज हम बनाने वाले हैं ढ़ाबा स्टाइल baingan ka bharta, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty होता है और इसे बनाना बहुत आसान है। ये सभी को बहुत पसंद आने वाला है जिस तरह से आज हम baingan ka bharta बनाने वाले हैं। तो आइए देख लेते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन-किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो ये सब चीज़ें हमने ली हैं baingan ka bharta बनाने के लिए। तो सबसे पहले चाहिए होते हैं हमें बैंगन। तो ये हाफ़ के जी के करीब मैंने बैंगन लिए थे और बिल्कुल साफ़ सुथरे बैंगन होने चाहिए, कहीं से भी कहीं कटा या ख़राब बैंगन नहीं होना चाहिए। इसे मैंने अच्छी तरह से रोस्ट करके, छील कर और चेक करके बिल्कुल साफ़ सुथरा बैंगन चेक करना बहुत ज़रूरी होता है। कई बार इसमें कीड़े वगैरह भी होते हैं तो वो देखना होता है। और इसे मैंने अच्छी तरह से मैश कर लिया है। और साथ में ले रही हूँ मैं वन फोर्थ कप फ्रोज़न मटर, दो हरी मिर्च मैंने काट कर ले ली है और एक शिमला मिर्च ली है जिन्हें मैंने अच्छी तरह से काट लिया है साफ़ करके, और छोटा सा टुकड़ा मैंने अदरक का काट कर लिया है। साथ में चाहिए हरा धनिया पत्ता, दो हरे, दो मैंने प्याज बड़े-बड़े काट लिए हैं और दो ही टमाटर मैं काट कर ले रही हूँ। और साथ में देखिए जो हमें चाहिए मसाले, तो स्वाद के अनुसार चाहिए हमें नमक, आधा चम्मच ले रही हूँ लाल मिर्च का पाउडर क्योंकि हमने हरी मिर्च भी ली है, और वन फोर्थ चम्मच मैं ले रही हूँ भुने हुए जीरे का पाउडर और वन फोर्थ चम्मच ही मैंने लिया है गरम मसाला। तो स्टार्ट करते हैं, देर ना करते हुए फ्लेम ऑन करते हैं गैस की और रख देते हैं उसके ऊपर कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच ऑयल डाल दिया है और ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे वन फोर्थ टीस्पून साबुत जीरा। साथ में ही मैं डाल दूँगी इसमें थोड़ी सी हींग, क्योंकि हींग का फ्लेवर ऑयल में अगर आ जाए तो सब्जी में बहुत बढ़िया टेस्ट आ जाता है। तो इसे एक बार हम चला देंगे क्योंकि फ्लेवर जो है ऑयल में जब आ जाता है जीरे का और हींग का तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आ जाता है उसमें ऑयल में। तो साथ में ही मैं इसमें डाल दूँगी कटे हुए प्याज। प्याज को हल्का गुलाबी होने तक हम भून लेंगे। ये देखिए प्याज हमारे हल्के गुलाबी रंग के हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे कटी हुई अदरक और साथ में ही कटी हुई हरी मिर्च भी ऐड कर देंगे इसमें।
और मिक्स करेंगे इसे अच्छी तरह से प्याज में। बहुत ही बढ़िया खुशबू आती है जब ये इस तरह से तड़का लग रहा हो सब्ज़ी बनाने के लिए। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है इस तरह से। हींग का तड़का लगा हो, जीरे का तड़का लगा हो और जब प्याज और अदरक, हरी मिर्च इसमें डल जाए तो बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आ जाता है। तो देखिए प्याज हमारे लगभग भुन चुके हैं और अब हम इसमें डाल देंगे हरे मटर। साथ में ही मैं ऐड कर दूंगी इसमें कटी हुई शिमला मिर्च। मिक्स करेंगे इसे एक बार अच्छी तरह से। इस तरह से अगर हम baingan ka bharta बनाएंगे तो सभी उंगलियां चाटते रह जाएंगे। बहुत ही टेस्टी ये baingan ka bharta बनकर तैयार होता है। और अब मैं साथ में ही इसमें ऐड कर दूंगी कटे हुए टमाटर। टमाटर मैंने थोड़े बड़े-बड़े पीसीज में काटे हैं क्योंकि जब हम baingan ka bharta बनाते हैं तो टमाटर अच्छी तरह से जो मैश हो जाते हैं उस तरह से मुझे टमाटर नहीं चाहिए इसमें। और भरते में अगर थोड़े बड़े-बड़े पीसीस टमाटर के रह जाते हैं तो देखने में भी बहुत सुंदर लगते हैं और खाने में भी उसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। तो इस तरह से मैं इसे ढक कर कम से कम दो से तीन मिनट लो फ्लेम पर पकने दूंगी। दो तीन मिनट हो चुके हैं और फ्लेम बिल्कुल लो है। लो फ्लेम पर हमें कुकिंग करनी है इसमें ताकि हमारे जो सब्जियां हैं वो अच्छी तरह से कुक हो जाएं। तो ये देखिए अब मैं इसमें ऐड करूंगी मसाले। मसालों में मैंने सूखा धनिया का पाउडर भी क्रश कर लिया है। ये देखिए बिल्कुल फ्रेश सूखा धनिया चाहिए होता है हमें, और ऐड कर देते हैं इसमें। मिक्स करेंगे इसे अच्छी तरह से। मुझे थोड़ा सा इसमें नमक कम लगा है तो मैं नमक इसमें थोड़ा सा और ऐड करूँगी। तो नमक, नमक मैं इसमें ऐड कर चुकी हूँ और अब मैं इसे ढककर कम से कम चार से पाँच मिनट पकने दूँगी। पूरे पाँच मिनट हो चुके हैं। सब्जियां हमारी अच्छी तरह से पक चुकी हैं और बिल्कुल भी हमने इसे पकाना नहीं था तो क्रंची ही रखे हैं टमाटर। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बटर। बटर से इसमें फ्लेवर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है फ्रेंड्स, यकीन मानिए बटर से इसका जो टेस्ट है वो कई गुना बढ़ जाता है। तो इसे मिक्स कर देंगे अच्छी तरह से। तो मसाला तो हमारा अच्छी तरह से भुन चुका है, सब्जियां उसमें अच्छी तरह से पक चुकी हैं। अब मैं ऐड करूंगी इसमें बैंगन। बैंगन को भी इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे।
और फ्रेंड्स हाँ मैं आपको बता दूँ कि मैंने अपनी कम्युनिटी में जो पोस्ट किया है, वो पूरे वन वीक के लिए मैं आपके लिए जो वीडियोस लेकर आऊँगी, उन वीडियोस में दो वीडियो ऐसी होंगी जिसमें मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूँगी। तो वो क्वेश्चन का आंसर आपको देना है, जो भी उस क्वेश्चन का आंसर सबसे पहले और बिल्कुल सही देगा तो उसे मिलेगा गिफ्ट। और गिफ्ट भी मैं उसी दिन पोस्ट कर दूँगी जिस दिन मुझे आंसर मिलेगा। तो ये देखिए, सब्ज़ी हमारी पककर बिल्कुल तैयार है। कम से कम छः सात मिनट मैंने इसे ढककर पकाया है। और अब मैं डाल दूँगी इसमें ढेर सारा हरा धनिया, क्योंकि हरा धनिया अगर बैंगन के भरते में अगर ऐड हो जाए तो उसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। तो हमारी सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है, यानी कि ढ़ाबा स्टाइल जो baingan ka bharta है बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब मैं इसे डाल लूँगी एक बाउल में। ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है, मुंह में पानी आने लग गया है देखकर। और अभी अभी ताज़ी ताज़ी गरम गरम रोटी हो, चाहे नान हो चाहे चावल हो, उसके साथ आप इसे एंजॉय कीजिए, आपको बहुत ही tasty लगने वाला है। तो फ्रेंड्स तैयार है आपके लिए baingan ka bharta बिल्कुल नए स्टाइल में। तो फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा आप मेरे इस गेम में पार्टिसिपेट कीजिए जो मैंने पोस्ट किया है। और साथ में मैं इसे गार्निश करूंगी बटर के साथ। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ। हाँ, आप पार्टिसिपेट करना मत भूलिए, इन सात दिनों में आप विनर बन सकते हैं। तो फिर मिलूंगी एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।